जय शनी देव दोस्तो दोस्तो एक वार फिर से स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने चैनल में हमसे चोड़ने के लिए दोस्तो हमारे चैनल को कर लीजिएगा सस्क्राइब और दोस्तो कमेंट वॉक्स में लिख दीजिएगा जय शनी देव ताकि शनी देव आप लोगों प एक परंपरा चली आ रही है कि यदि कववा किसी की सरवे बैठ जाए तो अपने रिष्टिदार को छूटा पत्र लिखता है कि उसकी मृत्य हो गई है इसी प्रकार खवर सुनकर परजन शोक भी करते हैं उसी दिन दूसरा पत्र भी मिलता है कि वह एक खवर निराधार है के बोलने से भी अतिति आने वाले हैं ये वाला संकेत मिलता है तो दोस्तो आईए आज हम जानते हैं कि कववे के अंडे होते हैं वो हमें किस पकार से सुब और अशुब संकेत देते हैं दोस्तो आज हम कववा के अंडे किस तरह से हमारे जीवन में संकेत लेकर आते हैं इस अच्छी वरशा और अच्छी पैदावार होगी है संकेत जो एक इंक्षी पैदावार का संकेथ होता है। इसी प्रजाव में प्रशनता वनी रहती है दोस्तो जोतिस सास्तर की अनुसार यदि मादा कववा दो अंडे दे तो इसे अगनी कहा जाता है ऐसी इस्तिती में अलप वर्षा होती है खेतों में डाला गया वीज अंकुरित नहीं होता प्रजा भी दुखी रहती है तीन अंड प्रजाव में फसल को पसुप अच्छी नश्ट कर देती हैं दोस्तों क्या आप जानते हैं कि जोतिस सास्तर में बताया गया है कववा यदि चार अंड़ा दे मादा कववा यदि चार अंडे दे तो इसे इंद्र कहा जाता है दोस्तों इसको एक अत्यंत शूव शंकीत मान कि जब हम यात्रा के लिए जा रहे हैं और कववा बाई तरफ से आकर इस तरह भोग ले तो यात्रा निर्वेक निशमाप्त होती है दोस्तों भोग लगाते समय यदि कववा पीठ पीछे आए तो प्रवाशी को लाव होता है दोस्तों सूखा तिनका लेकर कववा अगर हम अपनी चौच में दिखे दोस्तों जोतिस सास्त्र की अंसार यदि कववा अपनी चौच में हमें सूखा तिनका ले जाते हुए दिखे तो इससे हमारे जीवन में बहुत अधिक धनलाव होता है आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप जो हमारे ऐसे वीडियो देखने के लिए दोस्तों प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना ना बोलें और अपने दोस्तों में सेयर कर दें ताकि यह जानकारी उनको भी मिल सकी थैंक्यू फर वाचिंग